हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है यूपीपीसीएस प्री 2018 के प्रैक्टिस सेट के चौंतीसवें भाग में। हम लोग करंट अफेयर्स पे कुछ डिस्कशन करेंगे। तो आइए पहले देखते हैं कुछ प्लेसेस और कुछ जगहों का और कुछ व्यक्ति विशेष का हम लोग चर्चा इसमें करेंगे। तो पहला है सांगली। सांगली जिला याद रखिएगा दोस्तों महाराष्ट्र में स्थित है और यह इसको जो है भारतीय पेटेंट कार्यालय ने इसको हल्दी के उत्पादन के लिए और भंडारण के लिए यहाँ के जीआई टैग प्रदान किया है दोस्तों। यह माना जाता है कि 200 वर्षों से 200 वर्ष पूर्व से यहाँ के किसानों को एक स्पेशल एक अलग तरीके से हल्दी उत्पादन और उसका भंडारण करने का जो है तरीका इन्होंने ईजाद किया था। तो इसकी वजह से इस ज़िले को, इस ज़िले को एक जीआई टैग प्रदान किया गया है हल्दी के उत्पादन में। अगला है दोस्तों अजमेर। अजमेर में जो है याद रखिएगा राजस्थान का पहला जो है वो फूड मेगा पार्क खोला गया है दोस्तों और इसका शुभारंभ जो है वो किया था केंद्रीय खाद्य प्रशासन प्रसंस्करण उद्योग मंत्री श्रीमती हरसिमरत कौर बादल जी ने। तो ये याद रखिएगा दोस्तों, ये राजस्थान का पहला मेगा फूड पार्क है। अगला है रांची। रांची झारखंड का राजधानी है और यहाँ के एचईसी परिसर में एक खादी खादी मॉल खोला गया है दोस्तों और उसका उद्घाटन वहाँ के मुख्यमंत्री श्री रघुवर दास जी ने 2 जुलाई को किया था दोस्तों। तो याद रखिएगा एचईसी का फुल फॉर्म है हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन। इसका निर्माण जो है दोस्तों ये उन्नीस सौ उनसठ में किया गया था ताकि भारत में जो हैवी मशीनरीज हैं जिसको हम निर्यात करते थे, जिसको हम सॉरी आयात करते थे, उसको उसका उत्पादन, उन मशीनों का उत्पादन हमारा देश, हमारे देश में खुद हो सके, इसलिए इसका स्थापना किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ उनसठ में। अगला है भोपाल। भोपाल इस समय काफ़ी चर्चे में है दोस्तों और एक मुख्य चर्चा का कारण है कि यहाँ पे जो है एक national institute for mental health rehabilitation खोला जा रहा है दोस्तों, यानी राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास संस्थान यहाँ खोला जा रहा है दोस्तों। और ये जो है याद रखिएगा इसमें जो है बारह तरह के पाठ्यक्रम पाठ्यक्रमों का संचालन यहाँ होगा दोस्तों। यहाँ रिहेबिलिटेशन सेंटर भी होगा, यानी उनके पुनर्वास की भी व्यवस्था होगी, उनके इलाज की भी व्यवस्था होगी। और यहाँ पे डिप्लोमा स्नातक, स्नातकोत्तर और एम फिल वगैरह की डिग्रियाँ जो है यहाँ पे वो दी जाएगी दोस्तों यहाँ से। तो ये बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों एमपी के लिए, मध्य प्रदेश के लिए, क्योंकि वहाँ जो है स्वास्थ्य संबंधी जो है वो काफ़ी पिछड़ा हुआ राज्य है, स्वास्थ्य के फील्ड में वो काफ़ी पिछड़ा हुआ है, तो ये बहुत ज़रूरी है। आगे देखते हैं देवघर। देवघर देवघर जो है दोस्तों ये याद रखिएगा, सब लोग जानते हैं, श्रावण मास में बोल बम बोल बम लोग सुनते ही हैं। और देवघर जो है दोस्तों वो झारखंड में है, झारखंड राज्य में है, ये एक जिला है दोस्तों। और यहाँ पे एक All India Institute of Medical Sciences यानी एम्स, यानी अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान जो है यहाँ खोला जा रहा है। जैसे नई दिल्ली का है वैसे यहाँ खोला जा रहा है दोस्तों। और इसमें याद रखिएगा कि इसमें हर वर्ष प्रति वर्ष जो है यहाँ 100 एमबीबीएस विद्यार्थियों को का नामांकन यहाँ होगा। यहाँ एक हॉस्पिटल भी होगा जहाँ इलाज संभव है। लगभग 750 बिस्तरों का एक हॉस्पिटल भी होगा दोस्तों यहाँ पे। तो यह भी एक बहुत ज़रूरी जो है वो झारखंड के लिए काफ़ी जो है वरदान सिद्ध होगा दोस्तों। अगला अगला है नादिया ज़िला। नादिया ज़िला जो है वो बंगाल में स्थित है दोस्तों, और यह पहला ज़िला है जिस जे, जिसने खुले में शौच मुक्त अपने आप को घोषित किया था। यह पहला ज़िला था भारत का जो खुले में शौच मुक्त हुआ था दोस्तों। और यहाँ यह ग्रामीण आवास योजना के तहत मकानों के जिन जो निर्माण संबंधित योजना है दोस्तों, ग्रामीण मकानों में जो निर्माण संबंधित योजना है उसका निर्धारित लक्ष्य लगभग प्राप्त कर चुका है। यह लगभग 98.06 परसेंट जो है अपना कार्य पूरा कर लिया है। और यह इतना इतना यह पहला जिला है देश का जो इतना जो है अपने लक्ष्य को इतना परसेंटेज तक, लगभग शत प्रतिशत तक वो प्राप्त करने वाला जिला बन गया है दोस्तों। अगला है ताइवान, याद रखिएगा। ताइवान जो है वो सभी लोग जानते हैं, ताइवान जो है उसकी राजधानी ताइपे है दोस्तों। और यहाँ पे चीन के विरोध के बावजूद भी अमेरिका ने अपना एक दूतावास, अपना एक आधिकारिक दूतावास खोला है दोस्तों ताइवे, ताइपे में, जो इसकी राजधानी है। और जो चाइना की जो चाइना की जो पॉलिसी है दोस्तों, that is one China policy, उसको खुलेआम चैलेंज किया है अमेरिका ने, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे है दरभंगा। दरभंगा हम लोग सभी लोग जानते हैं, बिहार के, उत्तरी बिहार का एक जिला है दोस्तों। और यहाँ पे सुलभ इंटरनेशनल द्वारा जो है एक सस्ती, सबसे सस्ती, विश्व में सबसे सस्ती स्वच्छ पेयजल परियोजना यहाँ पे शुरू की गई है और वो शुरू करने वाला जो है वो सुलभ इंटरनेशनल है। याद रखिएगा दोस्तों, सुलभ इंटरनेशनल है और इसके ज़रिए जो है 50 पैसे में प्रति लीटर स्वच्छ पानी पेयजल के लिए, पेयजल के लिए स्वच्छ पानी लोगों को प्राप्त इसके द्वारा हो रहा है, इस योजना के द्वारा। तो ये याद रखिएगा। अगला है थामलुआंग गुफा, यह थाईलैंड में स्थित है दोस्तों और वह चिया चियांगराय प्रांत में स्थित है दोस्तों। यहाँ पे एक अजीबोगरीब घटना घट गई थी। तेईस जून को जो है बच्चे जो है कुछ फुटबॉल मैच खेलने आए थे यहाँ पे और वह तेईस जून को फुटबॉल खेलने के बाद जो है जब घूमने के लिए गए, इस गुफा में गए तो अचानक जो है काफ़ी बारिश होती है और वो गुफा में अंदर ही फंस जाते हैं। उसमें बारह बच्चे और उनके कोच जो है उसमें फंसे हैं, फंसे रहते हैं और 18 दिन के बाद काफ़ी जद्दोजहद के बाद जो है उनको वापस निकाला जाता है, उनको ज़िंदा निकाला जाता है दोस्तों। तो ये जगह याद रखिएगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है एजम्पशन द्वीप। एजम्पशन द्वीप जो है दोस्तों, ये सेशल्स देश का एक द्वीप है जहाँ पे सामरिक स्ट्रैटेजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इंडिया के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट था, क्योंकि यहाँ दोनों देशों के बीच जो है एक समझौता होता है कि उस समझौते के तहत यहाँ पे भारत जो है अपना सैन्य, अपना जो है सैन्य, वो सैन्य स्टेशन बनाना चाहता था, सैन्य स्टेशन बनाना चाहता था, जिसको कि अंततः समझौता भी लगभग हो चुका था, लेकिन विपक्षी विरोध के कारण सरकार को पीछे वापस लौटना पड़ा और इस समझौता को दोस्तों रद्द करना पड़ा। तो यह जबकि चाइना यहीं पे जिबूती जो देश है दो, दोस्तों, जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका हम अपने वीडियो में दे चुके हैं, हॉर्न ऑफ अफ्रीका से संबंधित वो देश है जिबूती, जहाँ पे अपना एक सैन्य ठिकाना बनाया है दोस्तों, एक सैन्य स्टेशन स्थापित कर चुका है चीन। उसी के मद्देनज़र हम भी एजम्पशन द्वीप पे, सेशल्स के एजम्पशन द्वीप पे, सेशल्स याद रखिएगा दोस्तों, हिंद महासागर में स्थित एक देश है, द्वीपीय देश है और द्वीप समूह है, और उस द्वीप समूह में एजम्पशन द्वीप पर हम लोगों ने ऐसा 115 द्वीप है इसमें, याद रखिएगा, और एजम्पशन द्वीप पे हम लोग भी ऐसा इसी तरह का कुछ योजना बना रहे थे, जो दोनों सरकारों के बीच सहमति तो बन गई थी, लेकिन फाइनली जो है उसके विपक्षी विरोध के कारण जो है संसद में विरोध के कारण सरकार को पीछे लौटना पड़ा और इस सहमति को रद्द करना पड़ा दोस्तों। तो it's very bad luck for India. आगे बढ़ते हैं।
याद रखिएगा, महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर हवाई अड्डा का नाम जो है, जो ये त्रिपुरा का हवाई अड्डा है दोस्तों, अगरतला का हवाई अड्डा है, उसका नाम बदल दिया गया है। त्रिपुरा का हवाई अड्डे का नाम बदल करके उसका नाम जो है वो महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर हवाई अड्डा किया गया था। याद रखो, या किया गया है दोस्तों। याद रखिए कि महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर जो है वो 1923 में यहाँ के महाराजा बने थे और वो बहुत ही न्यायप्रिय राजा साबित हुए थे दोस्तों, थे वो। तो उन्हीं के नाम पर जो है इसका इसका नामकरण किया गया है। यहाँ लो, यहाँ के लोगों का मांग भी था और त्रिपुरा सरकार जो है इस तरह से, इस तरह से नामकरण कर करके उनको जो है वो श्रद्धांजलि जो है, श्रद्धांजलि जो है भेंट दी है दोस्तों। आगे है रेमन लागुआर्ता। याद रखिएगा दोस्तों, रेमन लागुआर्ता जो है वो अमेरिका की जो फूड कंपनी पेप्सिको है, पेप्सिको याद रखिएगा, उसका रेम, रेमन लागुआर्ता जो है अगला इसका जो है मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं, सीईओ हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं दोस्तों, क्योंकि इसके जो सीईओ थी इंदिरा नूई, वो जो है दोस्तों इस्तीफा दे दी हैं और 3 अक्टूबर को ये अपना कार्यभार शुरू कर दिया रेमन लागुआर्ता ने। और याद रखिएगा, यह पिछले 22 वर्ष से इस कंपनी से जुड़े हुए थे दोस्तों और इस कंपनी का तिरसठ तिरपन वर्षीय यह कंपनी का के वे छठे सीईओ हैं दोस्तों और वो स्पेनिश मूल के हैं दोस्तों, ये याद रखिएगा। अगला है आर माधवन। आर माधवन को याद रखिएगा दोस्तों, यह हॉल के यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो इस समय काफ़ी चर्चे में है दोस्तों, तो याद रखिएगा कि हॉल जो है जिसका हेड ऑफिस जो है, जो कार्यालय है, हेड ऑफिस है, हेडक्वार्टर है, वो बेंगलुरु में है और वहाँ पे ये अध्यक्ष और प्रबंध निधे, नि, प्रबंध निदेशक इनके चुने गए हैं आर माधवन, तो इनको याद रखिएगा। अगला है स्कॉट मॉरिसन। स्कॉट मॉरिसन जो है दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया के तीसवें प्रधानमंत्री हैं। याद रखिएगा कि इसके पहले जो है मार्क मैल्कम टर्नबुल जो है प्रधानमंत्री थे और उनकी पार्टी जो लिबरल पार्टी, लिबरल पार्टी थी, उनके जो है जो चुनाव हुआ दोस्तों तो उसमें किसी को सॉरी सॉरी दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया में जो लिबरल पार्टी है, लिबरल पार्टी के मार्क मैल्कम टर्नबुल जो प्रधानमंत्री थे दोस्तों, वो अचानक जो है वो इस्तीफा दे दिए और उन्हीं की पार्टी के, लिबरल पार्टी के ही जो वित्त मंत्री रहे स्कॉट मॉरिसन, उनको अगला प्रधानमंत्री चुन लिया गया। तो इस तरह से स्कॉट मॉरिसन जो है दोस्तों वो ऑस्ट्रेलिया के तीसवें प्रधानमंत्री बन गए और उन्होंने 24 अगस्त को शपथ ली है। तो ये याद रखिएगा, अचानक जो है मैलकम टर्नबुल जो है वो इस्तीफा देने के कारण ऐसा हुआ। अगला है नंदला नंदला रघुराम। याद रखिएगा दोस्तों, नंदुला रघुराम जो है वो इंटरनेशनल नाइट्रोजन इनिशिएटिव का अध्यक्ष इनको चुना गया है। इंटरनेशनल, ये नाम याद रखिएगा, इंटरनेशनल नाइट्रोजन इनिशिएटिव। तो ऐसा होने वाली ये भारतीय वैज्ञानिक है नंदला रघुराम और ऐसा initiative international international nitrogen initiative का यह अध्यक्ष चुनी गई हैं दोस्तों। और यह पहले भारतीय नहीं, पहले एशियाई हैं जो इस पद पर पहुँची हैं दोस्तों। डेनियल झेंग, अगला है डेनियल झेंग को याद रखिएगा कि डेनियल झेन जो चीन के इंटरनेट क्षेत्र की कंपनी जो है अलीबाबा थी दोस्तों, अलीबाबा अलीबाबा कंपनी काफ़ी परिचित हुई थी, यहाँ पे प्रचलित हुई थी। उसके कार्यकारी अध्यक्ष जो है जैक मा थे, वो अपने उत्तराधिकारी के रूप में डैनियल झेंग को चुना है और डैनियल झेंग इसके पहले सीओई सीईओ के पद पर कार्यरत थे दोस्तों। उनको जो है सीईओ के पद पर पर इनको चुना गया है दोस्तों। तो याद रखिएगा ये अलीबाबा कंपनी जो इंटरनेट से संबंधित कंपनी है, जिसके हेड जो है वो जिसके अध्यक्ष, कार्यकारी अध्यक्ष जो है वो दोस्तों जैक मा थे, उन्होंने अपना उत्तराधिकारी इनको चुना है डैनियल झेंग को। तो ये भूलिएगा मत। अगला है हरिवंश नारायण सिंह। हरिवंश नारायण सिंह याद रखिएगा दोस्तों, यह बलिया जिला, उत्तर प्रदेश के बलिया जिला से बिलोंग करते हैं और ये एनडीए के उम्मीदवार हरिनारायण सिंह को 9 अगस्त को इनको जो है दोस्तों राज्यसभा का उपाध्यक्ष चुना जाता है। और यह जो है नीतीश पार्टी से, बिहार से, याद रखिएगा दोस्तों, बिहार से यह जो है वो नीतीश पार्टी यानी कि <clears throat> नीतीश के पार्टी से जो है ये जनता दल यूनाइटेड के यह टिकट पे राज्यसभा, बिहार से ये राज्यसभा का का सदस्य बने थे। और ये जो है दोस्तों, ये जो उपाध्यक्ष बने हैं वो तेरहवें उपाध्यक्ष हैं, याद रखिएगा, तेरहवें उपाध्यक्ष बहुत जरूरी है याद रखना। और इन्होंने जो स्थान जिसका लिया है वो पीजे कोरियन का स्थान लिया है दोस्तों। तो अगला है के एस श्रीनिवास। के एस श्रीनिवास का नाम याद रखिएगा दोस्तों, क्योंकि ये केरल कैडर के आईएएस अधिकारी थे और इनको जो है समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण यानी M P E D A, marine product export development authority, इनका ये अध्यक्ष बने हैं दोस्तों। इसके पहले ये कृषि मंत्रालय से संबंधित थे और कृषक कल्याण विभाग के ये संयुक्त सचिव थे। इनको जो है दोस्तों ये समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण का अध्यक्ष बनाया गया है। याद रखिए दोस्तों, जो भारत का जो समुद्री जो उत्पाद है जो निर्यात किया जाता है, उसकी क्वालिटी को लेकर के विदेशों में ख़ास तौर से वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ और यूएसए में काफ़ी बवाल मचता है। उसके प्रोडक्ट को, उसके क्वालिटी को वो लोग निम्न स्तर का पाते हैं और उसको लेकर के कई बार भारत को जो है वो फजीहत झेलनी पड़ी है दोस्तों। तो अध्यक्ष जो ये हैं उनका देखते हैं कार्यकाल कैसे रहता है, उस पर नज़र बनाए रखेंगे हम लोग। आगे है रेखा शर्मा। रेखा शर्मा को याद रखिएगा दोस्तों, 9 अगस्त को उनको एनसीडब्ल्यू यानी national commission on women of women का इनको जो है अध्यक्ष चुना जाता है। इसके पहले जो है दोस्तों वो ललिता कुमार मंगलम इस पद पे थी, जो सितंबर 2017 में ही रिटायर्ड हो गई थी, सेवानिवृत्त हो गई थी दोस्तों। उनके स्थान पे जो सदस्य थी रेखा शर्मा, वो कार्यकारी अध्यक्ष का कार्यभार देख रही थी, लेकिन इनको फिर अंततः जो है 9 अगस्त को इनको जो है वो इनका कार्यकाल जो है वो इनको अस्थायी रूप से इसका अध्यक्ष नियुक्त घोषित किया गया दोस्तों। तो ये याद रखिएगा, यह एक संवैधानिक निकाय है दोस्तों, याद रखिएगा। और यह शिकायत किसी के शिकायत पर या स्वतः संज्ञान पे ही महिलाओं से संबंधित जो भी शिकायतें होती हैं उस उनके हितों के लिए यह कानूनी सुरक्षा उपायों को लागू करती है दोस्तों, कानूनी सुरक्षा उप उपयोगों को लागू करता है दोस्तों, ये याद रखिएगा। यह स्वतः संज्ञान से भी कार्रवाई करता है दोस्तों, शिकायत के बाद स्वतः संज्ञान से भी यह कार्य कर सकता है, संवैधानिक बॉडी है, ये याद रखिएगा। अगला है जस्टिस आदर्श कुमार गोयल। याद रखिएगा दोस्तों, ये सुप्रीम कोर्ट के जज थे जो 6 जुलाई को सेवानिवृत्त हुए और 9 जुलाई को दोस्तों इनको जो है एनजीटी का, यानी एनजीटी का मतलब हो गया नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का, इनको जो है अध्यक्ष या चेयरमैन नियुक्त किया जाता है दोस्तों। इनका कार्यकाल जो है वो पाँच वर्ष का होगा, ये याद रखिएगा। और इस वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो में थोड़ा सा और चर्चा कर लेंगे। तो जय हिंद।